आपका अड़र फीज्ट वर्पिल के अंदर सबसे एच्छा फ्रीज है यह आपका चाहते चाहिक लीटर के अंदर अदर काफी दीवेस फ्रीजी निकाला कमने ने इसके अधर जो सबसेज़ डवांस ओचीज दीए कमने में वो दी आइसके इंदर ही टेक्नोजी है जिसका बेनिफीड ही रहता है कि लाइट जाने बाद में अक्सा अपने डुगडोर फ्रीज में क्या होता है 10-15 मिन बाद कुलिंग आपकी खतम हो जाती है इसमें क्या होगा आपकी यह कंटिनुन कुलिंग बनी रहेगी दूसरा कहा है कि यह आपका 101% आपका 4-3 है और जो हमारा फ्रीजर फ्रीजर फोर्सन है नॉर्मली कमणियों में क्या होता है पर्पल का सेटीब आपका 25% यह उसक्राइगाने सिर्फ आपको इसको ट्विस्ट करना है आए सबके इस बोक्स के अंदर आजाएगी इसके बाद special ice cream जोन दिया होते हैं जैसे market से आप ice cream दरा लेके आते हो चोकलेटों दरा लेके आते हो कि अबर क्या होती है एक साथ क्यों melt और श्टार्ड हो जाती है इसमें रखने बाद क्यों melt नहीं होगी इनमें maximum air vents दिया जाता है जिनका सबसे बड़ा benefit यह रहता है कि इनमें cooling का pressure ज्यादा होते है cooling का pressure ज्यादा होने से benefit हमें ही रहता है कि अगर मालीजी हमारा जो freezer है यह आपका माया 15 से basement लगातर बंद रहता है तो इसका temperature automatically minus 24 degree उपर चला जाता है जो normally किसी कम्नी का temperature minus 24 degree पर काम नहीं करता है बाकि सबका minus 16 से उपर कभी नहीं जाता है दूसरा benefit यह रहता है कि इसके इनमें साथ में mini neutral cool pack system दी होते है इनका benefit यह होता है कि जब हमारा free child रहा है उस running condition में आपकी cooling को saving कर लेता है जैसे हमारा inverter electricity को saving कर लेता है और लेट जानवा छोड़ता रहता है वैसे से में इसमें आपका छोड़ता रहता है दूसरा कहा है कि नीचे कमनी जैसे में आपका चीलेट रहे दे दिया आदेल इंट रिकोल्टिंग बोतल दूद का packet चीज बटर में आप इसको यूज कर सकते हो कर सकते हो सेगर लिक है कि कमनी जैसे में आपके घ्लास दियो है तफन ग्लास यह आपके अंबेकमल होता है तोटे नहीं आपके इसको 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 प्रैक्टिकल यूज है आप 90 केची तक वजन रह सकते हो जिसकी आपका ना टूटेगा ना कोई चोर होगा दूसरा कुलिंग हमारी इंचे द्लानत वीचे डिफिकल्ट हो जाती है तो इसमें कमनी ने पुरा उपका ड्रैक्टिक पैनल दिया होता है जो नॉर्मल फ्रीजिस में छोटा से पैनल लगा होता है जिसका वर्पूल के अंदर सबसे अद्वांस बैनिफिट ही रहता है कि कुलिंग जो की कमनी इसके अंदर आपको 38 लिटर की वेच्टर बास्केट यूज़ करती है जिसका बैनिफिट आपको यह रहता है कि इसके डालने बाद आपकी साधर दिन दे चल्जिया फ्रेस रहती है जिसका सब्सेड़ा रिजन है कि इसके अदर जो कमनी दिया ना आपका इसका फिर तवा जाता है प्लेट इसका बैनिफिट यह है कि इसके पुलर नहीं आपके प्रिस पैड बनी होते है जिनको हुनिकों वैल की तरह काम करता है जैसे एक मुद्व मुखी जो छित्ता होता ना जो सायद को गिरने ही देता है वैसे जो आपका सब्सक्र बनता है उसको अ प्रिज के इसके अंदर दूद रखा हो है हमारा एपल काटके रख दिया एक निकी स्मेल जाती में प्ताहिं चलता है कि हम थूद पी रहें एक खा रहें यह कुछ का रहें ताब किसमेल नहीं हो छीज है वैसे बिश्यबल की बाद कर रहें है तो इसके अपके अधर दी हो और वर्पल में वह सबसे है एडवांस इसके इंदर द्यूक्सिजन नेक यानि आपकी जो ऑक्सिजन उसको किल कर देता है और इसमें इसको कर देता है जिससे हमारी सबजियां फ्रेस रहती है सबसे बड़ा चीज है एक और वर्पल के अंदर वह इसके एक टेक्नोजी सिक्सेंस टेक्नोजी बहुते हैं जैसे कि हमारी जो पांच इंदर होती है हमारे सिरी के अंदर एक चटी इंदर होती है महसुस करने वाली तो सेम उसी उपर वाल करता है इसके फ्रीजर तो सब्सक्राइब को कहले है एंदर boyfriend के अचव सिरी के इसन कि यह क्ञाइब तो सब्सक्राइब के अंदर वастiqu ऑन प्लास्टिक होते है जिसका वेयर प्लस्टिक इसका बैनिफिट होता है कि जो आपके पिला पनान आना शड़ित होतार कभी आपको पिलापन नहीं आएगा इसके जो गैसकेट है जो रबेड है इसको आपका निकाल के साफ कर सकते हैं और प्लस आपका यह एंटि फंगल है इसमें जो आपका फंगिस वरा लिया तो फंगिस भी नहीं लगेगा फोस्टा रेटिंग के अंदर आपका बिजली आपका इसके एक साफ करें फिर्ज की वरांटी है और 10 यह आपकी फिर्जर वरांटी है तियए भी दिन रिप्लेस्में नहीं की रिपेरिंग वरांटी है यह वाला फ्रीज आपका 315 मोडले में 340 लिटर के अंदर है काफी एच्छा फ्रीज निकाला है कमनी ने उसके बात प्रीज वरांटी और 10 यह तंपरिशे वरांटी के अंदर है लेटेस्ट मोडल है यह आपका उसके बाद सबसे जो बैंची जाती ही वह आती है यह आपका 465 लिटर के अंदर 400 पैसेट काफी एच्छा फ्रीज है इसके ने बार एक सेंसर डिवाइस दिया होता है जो ऑटोम कि यह बैस्ट पैसे ने कमनी दे रही इसको आपको 52,000 यह आपका बैस्ट अधा इसका 50,000 रहेगा यह आपका बैस्ट फैस्ट में आता है 43,000 यह 35,000 के अंदर यह 305 पांच के अंदर लेटेश प्रोल का फिए च्छा मुड़ा जाता है सेंप टैनोची सेंट वीचर बट प्रफश्ट करता है इसके अटाइस फांट नम्बे यह दो सब चाता था टैनिया वारंटी वर्नियर से इंप्रीट है इसके अंदर पीचा अच्छा जाते हैं इसके अदर कमनी ने सबसे चीज में चीज होती है इसके अदर के अदर कि लगे कि आपको कुलिए आपके नीचे कम हो रही है तो आपको अरजेश्मेंट कर सकते हो इस फ्रीज में सबसे बढ़ी खास बात यह भी आजती है जो नर्मल फ्रीजों में नहीं होती है साइच चोटा होने की जैसे ज्यादा यूजिस में होता है नॉर्मल यूज यहने तेक पहुच पाते है तो उसके बोड़िंग कमनी ने अवलाद दिया होता है इसके बाद वर्क्रीजों सबसे जो लेटेस लोंच चुछ है वो आपकी यह दी रहती है तो सबसे काफी अच्छा फ्रीज निगाला है कम्रेने दीवेस्ट फ्रीज है रहता है प्रीजेबल का पैनिफिट हमारा ही रहता है कि इसमें जो पॉर्सन हमें यूज करना होता है चिर्फ हम उसको यूज करेंगे और हमारी वेज़ेबल बास्केट बिल्कुल अलग हो जाती है यानि हमें यहां पे एक समयल की पुरी प्रॉलम दूँ उसके बाद वेज़ेबल हमारा बिल्कुल अलग होने का बेनिफिट ही रहता है कि हमारी कुलिंग इसमें सेफ रहती है और लेक्शिटी खर्चा भी बहुत कम आता है मैक्सम पूरे दिन के अंदर आपका सिट वेगी दिन का खर्चा आता है क्योंकि इसका जो फ्रीजर है हमारा पूरे दिन में अच्छे जोर मारके सिर्फ आपका पांसे छे बारी खुलता है वेज़ेबल हमारा नोर्मल गिनती कि तीन बार ही खुलेगा तीन और चार बार इ यह काुड़ा जाती है प्लासे में इसमें व्होगा रिट्र दियो क огता है वा बुठली आपकी दो प्रेश देखनी लूड़े पस्मेल नी होने देता है अड़ फ्रेश नहीं जरी जाते है . इसमे निह नी आह बेसू है अपकी हाव को प्रेश्ध करते है अंगलि मेक्ते ज सेमा को फोस्टोरी है सिफ ट्विस्ट कर रहा है आई सब के अंदर आई जाएगा इसके अंदर नीचे सिलेट रहे है अदलेट फोल्डिंग बोतल जूद का पैकेश अंदर टफन जिलास है गिर जाए तो पुट्टे कमने किसी भी हालत में फूट्रे सबसे अलग दिए इसके इसके अंदर कमनी में जो दिया ना इसको जो फ्रीजे राकता है वह आपका डिप फ्रीजर की तरह काम करता है कि हमारी जो साइडम जो बरखके जो मोटी जो लेर जम जाती हो बहुत कम जंदी है और जो कुलिंग करता है मैक्सिंट सिर्व आपका ये 25-30 मिटियों पर अजम पर चांदी आपका एलिमिनियूम प्लस आपका इसके अंदर आपका पाउर्कोडिंग पैंड होता है जिसे अपकी बफ नीची पगने देता है। अंदर का इंटरल है काफी एच्छे इंटरल दिया गया है पुर आपका हवी है इसके अंदर पुरी ट्रास्पेंट पर एप प्रिज्ट में यह जाती है क्योंकि आपको 12 उजारने से क्या होता है छोटे फ्रीज में यह लूज आती है और चेंज गरने में काफी दिक्कत आती है तो इसमें क्लिए क्यों दिक्कत नहीं आएगी स्मार्ट लुक के अंदर है चांदी ओवर के साथ हैंडल आ जाता है फो श्टार रिटिंग के अंदर है फाइस यह कंपरिशर वारंटी कोई स्टैपलेज रिक्वार्मेंट नहीं है इंब्स्टैपलेज रह जाता है इसका कमनी जो प्राइज है आपका वो तो जब का रहेगा इसके अंदर 10,890 यह बेस्ट प्राइज कोश्ट करता है आपको 10,400 का उसके वाला आता है फिर यह वाला से इंदर है इससे कमनी को बदल दिया प्राफ फ्लैट कर दिया और अंदर की तरफ कमनी ने इसके आपके टफन ग्लास दे दिया जो नॉर्मल उसमें वैरसाल से यहा तो इसका सबस्वा बैनिफीट है जाता है कि आपका गिरने से तूटे गाली धर्मे जैसे छोटे बच्चे को गरा होते है कुछ भी रखना है या फिर कही कई गरम रखने से कभी कोई दिक्कत नहों जाए तो ऐसे कोई दिक्कत नहीं होगी उसमें आपकी आपकी आपने दे दे दिया तुरा स्टैलिश लुक बना दिया इंचेस में अलचे चोकी दी भी है आलू लिसन प्याज बास्केट वरा के लगसे चोकी बना दी सेपरेट इसका बैनिफीट है जो हमारे जो ड्राइव वेजटेबल होती है जैसे आलू है लिसन है प्याज बना रहा है जो अंदर वेजटेबल ब्रास का वी इसका काफी बैनिफीट रहता है अंदर कमनी ने इसका जैसे आपका आजे दिया एक जल्दी बड़ा जबने बटन दिया हो है शीक सेंस आइस वाटो कुल इसको आप इस तरह से घुमा देते हो तो बैनिफीट यह रहता है कि जो नॉर्मल अब अब जाता है काफी इच्छा नूब जाता है जीनियस के नाम से स्मार्ट लोग खैंडल है इंबिल्द अंदर वैसल पर शीजर का आपका सेम आजाता है इसके अंदर इसमें जो प्रीजर की जो क्वाल्टी वापी सीशेट के अंदर दी होती है से से का इंद्थ्य और मोटी जम जाती है घ्जांधा जो अधीए इसको निकालने में पूरां प्रसके.. आप्डाखी करना पड़ता है जो वर्ढ़ गीचें आपका शोर्च्रावर फट फिर्मन करना पड़ता है इससे या कि इसमा को ब्ली क्विता और बे इसे सिर जोके से अदर सबसे बढ़ी कपैस्टी आती है 310 के अंदर जो नॉर्मल किसी फ्रीज में आती है बाकि समय कुषाइब या 280 तक ही आती है वर्पूल के अंदर सबसे बढ़ा आप फ्रीज आता ही है अवाला सिंगर डोर के अंदर स्टालिस लुक में हैंडल है इसने जो नॉर्म जो फराग दिया है अपका वो दिया है कि इसके अधर कम्झी में फ्रीजर दाओं का सेंड डिए डिफरीज की तरह जो हमारे सो सिंगल डॉल में आता है वही फ्रीजर है प्लस इसमें कम्झी अपका आडवां सेहत लो सिस्टम दिया होता है इनका इसका बैनिफिट रहता है कि अगर आप इस हरे बटन को ओन करके छोड़ देते हो तो इस फ्रीजर में जैसी आपकी एक 2 mm की हलकी सी लेयर जमेगी वह ओटोमेटिल आपकी डिफ्रोश्ट हो जाएगी क्योंकि नॉर्मल फ्रीजर में कहुता है कि आपको बार-बार मैनुल क अब बढ़ता है बट इसमें आपकी अटमेटिक होती रही क्योंकि इसमें सिक्सें टेक्नोजी यूज करती है देखलो बास्केट है फ्रूट के लिए अलग से वेश्टिबल बास्केट हो जाती है आपके अच्छे बैनिफिट रहता है कि आप फ्रूट अलग से डालो चाहिए प्रूट करते हैं तो जोड़ पांसाल गम्भीशर वारंटी और एक सल पुरें प्रूट की इघ्डू है इसका सब्सेड़ा बैनिफिट है कि हर शाल फ्रूट के ओपर दी होती है जैंकि आप बैनिफिट है कि मालेजी हमारे जैसे दूध का प्दिल लाई है इहां आगया हमारा हमारे इसको ऊपर कुछ और समान रखना तो आप इसको एक एक साइड के पर रिजेस्ट्मन इसको अपर है वागे समय से त्री सल्प बनी होती है इसमें आपके त्री आजात की बटूंगा अपर रिजेस्ट्मन कर सकते हुए इसको पर रिजेस्ट्मन कर से एक सा अपर रिजेस्ट रिजेस्ट्मन कर सकते हुए